तो शेयर करिए एक क्रेंक साप सेंसर है यह महिंद्रा बोले रपा है यह मैंने कुछ डायोग्राम नया है यह टू पीन वाला है इसमें एक नंबर की पीन में 5 वोल्ट से लेके 2.5 वोल्ट तक आएगा दो नंबर की पीन पे ग्रांड रहेगा 2.5 वोल्ट तिरे तीन पीन वाला आए एक नंबर में 12 वोल्ट आएगा दो नमबर में ECM का रेफरेंश आएगा, five, fault, तीन नमबर यके पे एक राउन आएगा, ये तो दो सेंसर के बात हो गई, क्रैंक साप सेंसर, आर पीम सेंसर, ये दोनों एक ही है, जब ये fault, तो इस तरह से कोड आप आपके स्केनर में आएंगे यह फोल्ट होने पे क्या रिस्पोंस अपने गाड़ी देती है क्या मिलता है प्रेंक साफ सेंसर फोल्ट होने तो इंजिन स्टार्ट नहीं होगा इंजेक्टर पे पल्स नहीं आएगी और मिटर के अंदर आर्पीम की सुई भी उपर नहीं उठ पाएगी इस तरह के फोल्ट आता है इस में तीन वायर में यह दो वायर वालाओ आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो शेयर करिए एंक यू